नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो आज की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है, हिमाचल प्रदेश में जो है स्कूल जो है फिर बंद करने की जो है संभावना जो है जताई जा रही है, छुट्टियां बढ़ाने की जो है वो तैयारी है। तो पूरी न्यूज़ की जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ, तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है, कोरोना ग्रीष्मकालीन स्कूलों में एक सप्ताह और छुट्टियां बढ़ाने की जो है तैयारी। तो अभी ग्रीष्मकालीन स्कूल जो है स्कूलों में 9 जनवरी तक अवकाश दिया गया है। 10 जनवरी से ये स्कूल जो है खोलने हैं। प्रदेश में कोरोना के मामला मामले जो है लगातार बढ़ने पर शिक्षा विभाग ने कुछ समय के लिए स्कूलों को बंद ही रखने का फैसला जो है लिया है। तो हिमाचल प्रदेश के ग्रीष्मकालीन स्कूलों में सर्दियों की छुट्टियां जो है एक सप्ताह और बढ़ सकती हैं। कोरोना संक्रमण के मामले बढ़ने पर शिक्षा विभाग ने सरकार को दो विकल्पों का प्रस्ताव भेजा है। पहले प्रस्ताव में जनवरी सोलह जनवरी तक जो है स्कूल बंद रखने की सिफारिश है। दूसरे विकल्प में टीका लगा चुके नौवीं से बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों को ही स्कूल में बुलाने का प्रस्ताव है। इस दौरान पहली से आठवीं कक्षा के विद्यार्थियों की ऑनलाइन पढ़ाई जारी रहेगी। मुख्यमंत्री की मंजूरी से शिक्षा विभाग के इस प्रस्ताव पर शनिवार को जो है फैसला होने की संभावना है। अभी ग्रीष्मकालीन स्कूलों में नौ जनवरी तक अवकाश दिया गया है। दस जनवरी से ये स्कूल खोलने हैं। प्रदेश में कोरोना के मामला लगातार जो है बढ़ने पर शिक्षा विभाग ने कुछ समय के लिए स्कूलों को बंद ही रखने का फैसला जो है लिया है। उधर प्रदेश में तकनीकी शिक्षण संस्थान बंद नहीं होंगे। पॉलिटेक्निक, आईटीआई और इंजीनियरिंग कॉलेज पूर्व निर्धारित शेड्यूल के तहत ही खुले जो है रहेंगे। तो दोस्तों, ये थी ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। ग्रीष्मकालीन स्कूलों में जो है छुट्टियां बढ़ाने की जो है तैयारी जो है सरकार कर रही है कोरोना के मामले बढ़ते होने के चलते। तो दोस्तों, ये थी ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।